नमस्कार, मैं हूँ आकाश। लगातार हम लोग खबरों में बने हुए हैं और लगातार आपको खोज परख खबर दिखाते रहते हैं। लगातार हम सिवान के तमाम जगहों से आपसे जुड़कर आपकी खबरों को आपके तक पहुंचाते रहते हैं। आज एक खास शख्सियत से अब आपको मिलाने जा रहे हैं। वो खास शख्सियत अब किसी परिचय का मोहताज नहीं है, यानी आज से चार दिन पहले तक उनके परिचय कुछ नहीं थी। एज ए आम आदमी हम जान सकते थे, लेकिन अब वो बहुत ही खास और बहुत ही इम्पोर्टेंट हो गई हैं पूरे देश के लिए, क्योंकि उन्होंने अपने देश के लिए, अपने क्षेत्र के लिए प्रधानमंत्री को एक लेटर लिखा और उन्होंने बताया कि राजेंद्र बाबू की धरती पर वो गए और क्या पाई। खैर, हमारे साथ हैं जिनका नाम आप सभी लोग जानते हैं, प्रियंका पांडे। प्रियंका पांडे सिवान की ही रहने वाली हैं। सिवान जिले इनका पैतृक गांव है और गुठनी के आसपास इनका घर है। इन्हीं से जानते हैं कि राजेंद्र बाबू की धरती पे आप जब गई तो क्या पाया आप?
सर देखिए, कोई भी किसी भी घटना स्थली पर या किसी के भी पैतृक निवास स्थल पर हम जाते हैं, खास करके जो हमारे देश से जुड़े हुए हैं, तो बहुत अच्छा लगता है सर। और यहाँ जाने के बाद भी एक नया जोश, एक नया उमंग, एक नए तरीके से काम करने का तरीका, कैसे एक बहुत साधारण इंसान हमारे देश के राष्ट्रपति बने, तो ये सब देखने को मिला, इनसे कुछ सीखने को मिला, बहुत कुछ सीखने को मिला सर।
अच्छा, वहाँ गई होंगी तो आपको महसूस तो हुआ होगा काफ़ी भीड़ भाड़ है, काफ़ी लोग आ रहे हैं, ऐसा कुछ है क्या?
नहीं सर, ऐसा नहीं सर, जबकि मैं बहुत अनुमान बहुत अनुमान लगाई थी कि खूब भीड़ होगा, खूब ढेर सारी दुकानें होंगी, बहुत हलचल होगा, पर ऐसा कुछ नहीं था। जबकि सर वो बहुत फर्स्ट जनवरी बहुत अच्छा ओकेज़न था कि सब लोग वहाँ जाते हैं घूमने के लिए अपने आसपास में, लेकिन उतनी कोई खास कोई ऐसा भीड़ भाड़ वाला इलाका नहीं लग रहा था सर। और
जाने में क्या आपको समस्याएं हुई वहाँ?
सर देखिए, जाने में तो रोड बहुत बहुत स्मूथली नहीं जा सकते हैं वहाँ पर, और लगा कि सर मुझे लगा कि बहुत आसानी से वहाँ पहुँच जाए पहुँच जाएंगे हम, लेकिन वो धीरे धीरे पूरा धूल वाला माहौल इस तरह का था सर।
चलिए, प्रधानमंत्री ने तो बताया कि आपने पहली बार जो उन्होंने मन मन की बात की तो उन्होंने बताया था कि अपने आसपास के लोगों से मिलिए, आस आसपास के लोगों को जानिए, पर्यटन स्थल पे घूमिए, जिसको फॉलो करके आप गई भी वहाँ पे।
अब
लेकिन अब क्या लगता है कि आप प्रधानमंत्री को आप क्या कहना चाहती हैं? वहाँ जाके आई, बाकी महापुरुषों के बारे में जानती होंगी, नेहरू जी के बारे में, गांधी जी के बारे में, वहाँ जो विकास हुआ, सिवान के जीरादेई में जो विकास है, कितना अंतर महसूस होता है?
सर एक तो बात मैं पहले क्लियर कर दूँ कि प्रधानमंत्री मोदी जी के एक जो उन्होंने स्पीच दिया था फिफ्टींथ अगस्त ट्वेंटी नाइनटीन को, तो उनके बेस पर उन उनसे इंस्पायर्ड होकर मैं गई थी वहाँ पर। और क्योंकि मुझे पंद्रह से अधिक घरेलू पर्यटक स्थलों पर जाना है, तो मेरा पहला जो अ, अ, कोई भी स्थल था उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के पैतृक निवास स्थल पर जाना था। लेकिन सर जैसे हालांकि मैं इनके अतिरिक्त तो अभी गई नहीं हूँ, हालांकि मेरा सेकंड प्लान कहीं और जाने का है, पर मैंने किताबों में पढ़ा है कि अन्य जगहों पर जब बात होती है, ख़ास करके नेहरू या जैसे आपने कहा कि श्री महात्मा गांधी जी, स्वर्गीय महात्मा गांधी जी, तो उन लोग उनके स्थली को मैं टीवी पर देखी हूँ, बहुत आयोजन वहाँ होते हैं तो उससे भी हम लोग का ध्यान उधर जाता है, पर उतना विकास इस क्षेत्र में दिखाई नहीं दिया सर। हालाँकि सर मैं तो यूपी में ही रही हूँ, लेकिन बिहार में मुझे लगा कि खूब हलचल होगी, बहुत मज़ा आएगा वहाँ पे, लेकिन सर बहुत आराम से डेढ़ घंटे के अंदर हम सब कुछ घूम घूम के चले आए सर। ऐसा नहीं था कि बहुत देर तक सब रुके और बहुत कोई भीड़ नहीं थी।
अच्छा चलिए वहाँ गई तो कोई तो कोई गाइड मिल, मिला होगा ना जो आपको बताया होगा उनके बारे में उनके घर के बारे में जहाँ उनके जन्म हुए ये सारी चीज़ें बताने वाला कोई था
नहीं सर, ऐसा कोई कुछ बताने वाला नहीं था। हम बहुत सिंपली वहाँ अंदर गए, इवन कुछ गार्ड गार्ड्स थे तो हम लोग अंदर चले गए। फिर उसके बाद से इवन सर जो बाहर तो थोड़ा डेकोरेशन टाइप में है कि कुछ सजाया गया है, कहीं कहीं लिखा भी गया है कि ये इनसे जुड़ा हुआ है, ऐसी किताबें उन्होंने पढ़ा था, एक नेता के रूप में कैसे उनका उदय हुआ और कौन से रूम में उनके पिताजी रहते थे, उनके भाई किस रूम में रहते थे। लेकिन जैसे ही हम लोग अंदर जाने लगे तो कुछ लोग अंदर की ओर जा रहे थे, तो चूँकि मेरी बहन मेरे साथ थी, मेरी फैमिली भी थी, तो मैं दीदी से पूछी कि ये सब लोग इधर कहाँ जा रहे हैं, बिल्कुल लग ही नहीं रहा था कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो सब लोग, हम भी उसी भीड़ को थोड़ा सा फॉलो करने लगे, दो चार लोग उधर जा रहे थे तो मैं भी उधर गई, तो पता चला कि अंदर जाने पे एक तुलसी का पौधा था बीच में रखा हुआ था आँगन के बीच में, और वहाँ पे तो बिल्कुल मतलब जर्जर टाइप में मकान दिखा। फिर हम लोग अनुमान लगा लिए कि ये एक्चुअल जो अंदर का दृश्य इनके रूम का रहा होगा, घर का, वो दिखाया गया।
मैंने ऐसा नहीं पता चला कि किस रूम में उनका जन्म हुआ ये
नहीं नहीं सर, ये जानकारी है उनका, ये जानकारी आ, लिखा हुआ है सर, ऐसा ये ऐसा अंकित अंकित किया गया है ऐसा सर।
कौन बताया? नहीं वो जिस रूम में रहते थे वो अंकित किया गया। जिस रूम में जन्म हुआ वो अंकित नहीं किया
नहीं सर, क्योंकि वो अंदर है और वो बिल्कुल खाली छोड़ दिया गया है। यस सर, पिंक कलर का है पूरा।
जिस रूम में रहते थे वो अंकित।
Yes sir.
तो प्रियंका पांडे ने जाके राजेंद्र बाबू की धरती पे क्या जाना ये आप जानते हैं, लेकिन ये क्यों, ऐसा क्यों हुआ, उनकी पूरी जानकारी क्यों नहीं मिल पाई, इसके पीछे का बड़ा सवाल है जो हम आपके सामने रखते हैं। पहला सवाल ये है कि राजेंद्र बाबू की धरती आज भी प्रशासनिक और सरकारी उपेक्षा की शिकार है। दूसरा सवाल ये है कि राजेंद्र बाबू देश के इतने महान नेता थे कि वो अपने ज़िंदगी में जो उन्होंने कमाया वो भी सरकार को दान दे दिया। उनकी अपनी जो संपत्ति है वो सरकार के खाते में है। उनके जो परिवार के लोग हैं आम इंसान की तरह जीते हैं, उनके परिवार से कोई राजनेता नहीं है, जिसके चलते शायद उनका गांव आज भी विकसित नहीं हुआ, उनका घर आज भी विकसित नहीं हुआ और किसी भी पर्यटक स्थल के रूप में घोषित नहीं हुआ। और यही कारण है कि यहाँ कोई लोग नहीं आते हैं। और तीसरा इंपॉर्टेंट सवाल आपको ये बताते हैं कि राजेंद्र बाबू सीधे साधे इंसान थे, प्रतिभा के तो बहुत ही धनी इंसान थे, लेकिन जितने सीधे साधे थे शायद यही कारण रहा कि उन्हें लगातार चाहे केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो उपेक्षित करती रही है। प्रियंका जी, एक सवाल लास्ट आपसे, कि आपको क्या लगता है कि राजेंद्र बाबू के जो जीवन के बारे में आपने पढ़ा होगा, जो जाना, जिस सीधापन में वो अपनी ज़िंदगी यापन किए, क्या आपको लगता है कि उसका थोड़ा सा भी असर सरकार के पास है कि उनके बारे में लोगों को बताना चाहिए, जानना चाहिए कि राजनेता कैसा हो, ये जानकारी होनी चाहिए?
सर आपको बता दूँ कि मेरे विज़िट के बाद जब मैं विज़िट करके आई तो सभी दोस्तों में, रिश्तेदारों में अक्सर हम सब एक दूसरे से पूछते रहते हैं कि तुम कहाँ गई, तुम कहाँ गई। तो इसके बाद मेरे जाने के बाद वहाँ बहुत लोग पहुँचे, लेकिन सरकार से ये मेरी अपील है, एक मेरा अनुरोध है कि अभी भी इस ओर ध्यान देने की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि एक तो सर वो हमारे देश के पहले राष्ट्रपति भी थे, देश रत्न भी थे, भारत रत्न भी रहे वो, तो ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है सर। और बहुत ही साधारण किस्म के वो एक प्रखर वक्ता थे, वकील थे, उनके विषय में वहाँ पे भी पढ़ने को मिला और वैसे भी हम लोग पढ़ते रहते हैं। लेकिन सर अभी उतना ऐसा नहीं लग रहा है कि बहुत सरकार एक बिल्कुल सचेतक के रूप में वहाँ जा रही है, प्रशासन पूरा।